Welcome back to my YouTube channel mix like a master. और थंबनेल में आप सबने देख लिया होगा कि आज हम बात करेंगे कि पचास हज़ार के अंदर आप अपना होम स्टूडियो सेटअप कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं कि जो भी इक्विपमेंट्स आपको मैं आज बताने जा रहा हूं उसमें आपका जो कंप्यूटर है वो इंक्लूडिंग नहीं है। अगर आपके पास पहले से एक कंप्यूटर है तो आप उसी को यूज़ करो, उसको थोड़ा सा अपडेट कर लो, एसएसडी डाल लो, रैम बढ़ा लो, आपका काम चल जाएगा। ऑडियो प्रोसेसिंग में इतने ज़्यादा हैवी सीपीयू की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती। आपका कोई डिसेंट सा घर में लैपटॉप है या डेस्कटॉप है, आप उसको यूज़ कर सकते हो। बस थोड़ा सा आप उस पर पैसे लगा के उसको अपग्रेड कर लो और आपका काम चल जाएगा। और अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है तो वो आपको अलग से लेना पड़ेगा, पचास हज़ार के अंदर वो इंक्लूडेड बिल्कुल नहीं है। तो म्यूज़िक प्रोडक्शन के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है Studio Monitors. वैसे तो सारा सामान ज़रूरी है, लेकिन जो म्यूज़िक है वो सुनने की चीज़ है और जब तक आपको अच्छा सुनाई नहीं देगा आप अच्छे से काम नहीं कर पाओगे। आपको अच्छे Monitors चाहिए काम करने के लिए जो आपको अच्छी साउंड सुनाए और आप अच्छी आउटपुट निकाल पाओ। तो आज जो मैंने Studio Monitors सेलेक्ट किए हैं वो मैंने अपने फ्रेंड के पास सुने थे, बहुत अच्छे साउंड करते हैं और मैंने उससे एक गाना भी मिक्स करवाया था और उसने अच्छी खासी आउटपुट मुझे निकाल के दी थी। और वो Monitors हैं जे बी एल के थ्री ज़ीरो फाइव पी और इनका प्राइस है two four six nine nine, चौबीस हज़ार छः सौ निन्यानवे रुपये। और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं कोई प्रोडक्ट अपना बेच रहा हूँ, सेल्समैन हूँ आज। तो इसके बाद बारी आती है हमारे माइक की, और हमारा माइक भी जे बी एल कंपनी का है, C S S M one hundred, और ये आपको मिलेगा चार हज़ार रुपये का। तो ऑब्वियसली Studio Monitors और माइक को चलाने के लिए आपको चाहिए एक Audio Interface, और Audio Interface मैंने सिलेक्ट किया है एम ऑडियो एयर, जो आपको पड़ेगा दस हज़ार रुपये का। और जब मैंने जस्ट स्टार्ट किया था तो मैंने भी यही Audio Interface बाय किया था। बहुत अच्छा प्रीएम्प है और बहुत ही अच्छी पावर देगा आपके Studio Monitors को। तो इसके बाद रह जाते हैं सिर्फ दो प्रोडक्ट्स और वो बिल्कुल ऑप्शनल हैं, और मैं बताऊंगा कि किनको वो चीज़ें लेनी चाहिए और किनको वो चीज़ें स्किप कर देनी चाहिए। तो इस लिस्ट में पहले नंबर पे आता है Midi Keyboard, और अगर आपको कीबोर्ड प्ले करना आता है तो ऑब्वियसली आप ख़रीदोगे, लेकिन अगर आपको कीबोर्ड प्ले करना नहीं आता तो आप इसको स्किप कर सकते हो, और अगर आप सीखना चाहते हो तो ज़रूर बाय कर सकते हो। और इसका प्राइस और मॉडल नंबर है अकाई एम पी के मिनी, और ये आपको पड़ेगा four four eight two rupees का, और बिल्कुल ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हो और लेना चाहो तो ले भी सकते हो, क्योंकि आ, मैंने एफ एल के ट्यूटोरियल्स देखे हैं, कोई भी कॉर्ड्स कीबोर्ड से प्ले नहीं करता, आ, सब डिज़ाइन करते हैं पियानो रोल में और सभी को वैसे ही आदत पड़ चुकी है, लेकिन मैं शुरू से कीबोर्ड पे प्ले करता था, तो आपकी मर्ज़ी है, कीबोर्ड से आपको थोड़ी सी आज़ादी मिल जाती है, आप अच्छे तरीके से प्रोग्रामिंग कॉर्ड्स की कर सकते हो। और लास्ट में बारी आती है हमारे Headphones की। Headphones वैसे तो काफ़ी ज़रूरी हैं स्टूडियोज़ में, लेकिन आप इसको स्किप कर सकते हो अगर आपके पास कोई भी वायर्ड Headphones घर पे पड़े हैं और आप सिर्फ अपनी ही रिकॉर्डिंग करोगे और आपने Studio Monitors ले लिए हैं तो आपको इतने महंगे Headphones लेने की ज़रूरत नहीं है। आप घर वाले हेडफोन से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो मैंने जो Headphones सिलेक्ट किए थे वो थे ऑडियो टेक्निका एम ट्वेंटी एक्स और उनका प्राइस है फोर फोर नाइन नाइन और आप इनको स्किप कर सकते हो अगर आपके पास कोई भी Headphones वायर्ड आपके घर पे हैं तो आप उन्हीं को यूज़ कर सकते हो। अगर आपने क्लाइंट्स के साथ काम नहीं करना, सिर्फ अपना काम करना है तो आप बिल्कुल इसको स्किप कर दो, आपके काफ़ी पैसे बच जाएंगे। तो ये सारा सामान मिला के भी आपके पास तीन चार हज़ार रुपये बचेंगे, लेकिन वो बचेंगे नहीं क्योंकि आपको चाहिए केबल्स। Studio Monitor के साथ आपको केबल्स नहीं मिलती एक्सएलआर, तो आपको वो बाय करनी पड़ेंगी, वो आप ऑनलाइन बाय कर सकते हो। लेकिन अगर आपके आसपास मार्केट में कोई ऐसी शॉप है जो माइक्स या ऐसा कुछ बनाते हैं तो ऑब्वियसली उनके पास जैक्स भी होंगे एक्सएलआर और वायर्स भी होंगी अच्छी क्वालिटीज़ की, तो आप उनको बोलो कि मुझे ऐसी केबल्स चाहिए और वो आपको बना के देंगे, तो वो आपको बहुत ही सस्ती पड़ेंगी एज़ कंपेयर टू ऑनलाइन। तो ये डिपेंड करता है कि आपके पास कोई शॉप है या नहीं, अगर नहीं है तो ऑनलाइन आप ले सकते हो। लेकिन इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आपका Studio Monitors की प्लेसमेंट कितनी दूर है, उसके अकॉर्डिंग आप टेप से मेज़र करो कि कितने मीटर है और मेजरमेंट लेने के बाद ही आप केबल्स ऑर्डर करो। अगर आपने लास्ट के दो प्रोडक्ट स्किप कर दिए हैं और आपके पास आठ नौ हज़ार रुपये बच गए हैं तो आप एक अच्छी खासी अकूस्टिक ट्रीटमेंट आप अपने कमरे में करवा सकते हो और एक अच्छी खासी आउटपुट अपने माइक से निकाल सकते हो। तो इन सब के बाद भी दो तीन चीज़ें रह जाएंगी। आपको अपना माइक यूज़ करने के लिए स्टैंड चाहिए, हज़ार रुपये का Mic Stand आएगा। और अगर आपके टेबल पे Studio Monitors रखने की जगह नहीं है तो आप स्टैंड खरीद सकते हो Studio Monitors के। और एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ जो मेरे माइंड से स्किप हो गई और वो है Pop Filter. आप Pop Filter ज़रूर बाय करो, पाँच छः सौ रुपये का अच्छा Pop Filter आपको मिल जाएगा और उसके बिना Condensor Mic बिल्कुल यूजेबल नहीं है। Condenser mics without pop filter बिल्कुल भी आपको अच्छी आउटपुट नहीं देंगे और आपको इधर उधर ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहाँ से बाय कर सकते हो। और अगर आपको एक वीडियो चाहिए कि आपका जो रूम है वो अकूस्टिकली ट्रीटेड नहीं है और फिर भी आप अपनी वोकल्स घर पे रिकॉर्ड करना चाहते हो प्रोफेशनली, तो comment करो, मैं उस पर ज़रूर एक वीडियो बनाऊंगा और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बिना अकूस्टिक ट्रीटमेंट के भी एक अच्छी खासी आउटपुट अपने माइक से निकाल सकते हो। तो मुझे लगता है कि आपने डिसाइड कर लिया होगा कि कौन-कौन सा सामान आप खरीदेंगे और कौन सा स्किप करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब टू माय चैनल. और मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ।